अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम समीर जावेद है और आज हम project ms project के बारे में थोड़ी सी और डिटेल सीखेंगे। आज हम देखेंगे कि एक project को किस तरह से बेस लाइन किया जाता है और हम उसमें किस तरह से फिर क्रिटिकल पाथ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Just to share with everyone, base lining का मकसद ये होता है कि आप जब एक project क्रिएट करते हैं और उस पर डेट्स अग्री कर लेते हैं तो उस वक्त एक बेहतर प्रैक्टिस होती है कि आप उस टाइमलाइन को या उस projectplan को बेस लाइन कर लें। बेस लाइन मींस कि आपके पास जो डेट्स वहाँ पे डिफ़ाइन हुई हुई हैं ms project उनको लॉक कर देता है। फिर आप गोइंग फॉरवर्ड जब भी project में अपडेट कर रहे होंगे या चेंजेस कर रहे होंगे तो आपकी बेस लाइन डेट्स और जो बेस लाइन ड्यूरेशंस हैं वो सारी फिक्स रहेंगी। उनको फिर जो भी उनमें जो भी चेंजेस हैं आप वो आपकी एक्चुअल फिनिश और actual start date, actual durations में चेंजेस आ रही होंगी। तो once you done with the project then you can identify कि आपके पास बेस लाइन ड्यूरेशन से या बेस लाइन आपका जो शेड्यूल था उससे आपने कितना वेरिएंस इसमें एक्सपीरियंस किया। तो आज हम इस टॉपिक को कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बेस लाइन किया कैसे जाता है। ये हमारे पास एक बेसिक प्लान बना हुआ है, इसमें कुछ समरी टास्क हैं, कुछ टास्क हैं, डिपेंडेंसीज हैं, माइलस्टोन्स हैं। ये चीज़ें हम पिछले उसमें कवर कर चुके हैं कि how do we create these. इसमें अब हम आते हैं project की टैब के अंदर। यहाँ पे आप आके देख सकते हैं कि जो शेड्यूल वाली एक सेक्शन है उसमें हमारे पास सेट बेस लाइन का एक ऑप्शन आ रहा है। अब इसमें आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। अगर आपने ऑलरेडी एक बेस लाइन सेट की हुई है तो आप उसको क्लियर कर सकते हैं या आप एक बेस लाइन सेट कर सकते हैं। सेट बेस लाइन पे हम जब क्लिक करते हैं तो ये हमसे पूछता है कि आपको बेस लाइन सेट करनी है तो ये कौन सी बेस लाइन है। अच्छा, अब इसमें एक अच्छा फीचर ये भी है कि आप ms project में एक से ज़्यादा बेस लाइन भी सेटअप कर सकते हैं। अप टू टेन बेस लाइन्स आप सेट कर सकते हैं। इसके रीज़न्स क्या हो सकते हैं? अक्सर ये भी हो सकता है कि आपने बेस लाइन किया project और project किसी वजह से अगर बहुत ज़्यादा डिले या बहुत ज़्यादा डेट्स उसकी मूव फॉरवर्ड हो गई तो म्यूचुअल एग्रीमेंट के बाद उसको फिर री बेस लाइन किया जाता है with all the stakeholders on board. तो उस री बेस लाइनिंग से आप फिर जो भी project एक तरह से आप री इनिशिएट कर रहे होंगे तो आप बेस लाइन दोबारा सेट करते हैं। तो instead of changing the initial या clearing the initial baseline आप नई बेस लाइन क्रिएट कर दें ताकि आपके पास पिछली डेट्स की भी एक विजिबिलिटी रहे और आपके पास नई बेस लाइन भी सेट हो जाए, ताकि आपकी new baseline would be set as the baseline जिसके ऊपर अब आप वेरिएंस चेक कर रहे होंगे। हाउएवर आपकी पिछली baseline will still remain available to you ताकि आपको कल को क्रॉस रेफर करना हो तो यू कैन सी कि what were the initial dates defined. तो अभी हम इस project के लिए एक पहली बेस लाइन डिफाइन करते हैं और इसको हम अप्लाई कर देते हैं एंटायर project पे। आप सेलेक्टेड टास्क पे भी बेस लाइन डिफाइन कर सकते हैं अगर जैसे आपके पिछले टास्क कंप्लीट हो गए थे और आप आ, जो नेक्स्ट सेक्शन ऑफ टास्क है उस पे आप बेस लाइन करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। अभी क्योंकि हमारा ये छोटा project है तो इसमें हम एक एंटायर project पे बेस लाइन सेटअप कर देते हैं। अच्छा, इसको मैं ओके कर दूंगा। अच्छा, मेरे पास यहाँ पे आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे कहीं बेस लाइन का जिक्र नहीं आ रहा, तो इसमें हम यहाँ पे कॉलम ऐड करते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले बेस लाइन ड्यूरेशन ऐड कर लेते हैं। अच्छी प्रैक्टिस तो ये होती है कि जहाँ पे आपके पास ड्यूरेशन आ रही है आप उसी के साथ ऐड कर लें। यहाँ पे मैंने राइट क्लिक किया, इंसर्ट कॉलम करके फिर मैंने बेस लाइन ड्यूरेशन सेलेक्ट कर ली। तो अब इसने मुझे दिखा दिया कि मेरी बेस लाइन ड्यूरेशन क्या है और एक्चुअल ड्यूरेशन क्या है। इसी तरह से मैं यहाँ स्टार्ट के बराबर में एक कॉलम इंसर्ट करूँगा और इसमें हमने बेस लाइन स्टार्ट ऐड कर दिया। इसी तरह से अब हमने यहाँ पे एक बेस लाइन फिनिश भी ऐड कर दिया। तो आपकी जो बेसिक पैरामीटर्स हैं बेस लाइनिंग के वो आपको यहाँ दिख गए। अब आप आ, कल भी आ, कल को कोई भी चेंजेस करते हैं इस project के अंदर तो आपकी baseline would remain the same, क्योंकि मैंने वहाँ सेट कर दी थी तो इसने यहाँ पे इन वैल्यूज़ को बैठा दिया। अगर बेस लाइन नहीं सेट हुई हुई होती तो ये आपको एम्प्टी दिख रही होती सारी फील्ड्स। अब लेट्स से कि मैं किसी project की डेट को चेंज करता हूँ या ड्यूरेशन को अपडेट करता हूँ। लेट्स से मेरी duration dependency it takes more time than anticipated, जिसकी वजह से मेरी project की डेट्स चेंज हो जाती हैं। अच्छा, अब आप ये देख रहे हैं कि यहाँ मैंने टेन डेज़ ऐड किए तो ये उसने मेरी स्टार्ट डेट और फिनिश डेट को चेंज कर दिया।
Let me move all the baseline parameters together, इससे ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखें यहाँ मैंने डिपेंडेंसीज की टेन डेज़ की, हाउएवर मेरे पास बेस लाइन ड्यूरेशन में उसकी जो फिक्स वैल्यूज़ थी वो उसने सेट रखी। अब इससे मुझे फ़ायदा ये होगा कि कल को मैं जब रिपोर्ट जनरेट करूँगा तो मेरे पास एक वेरिएंस दिख रही होगी कि मैं किस तरह से कितने मेरे पास इनिशियली प्लान डेज़ थे और एक्चुअल डेज़ फिर मेरे पास जाके ये कब कंप्लीट हुए। तो ये एक छोटा सा ओवरव्यू था for baselining the projectplan. अब हम सेकंड पार्ट की तरफ आते हैं जिसमें हम ये देखना चाहते हैं कि मेरे प्रोजेक्ट का क्रिटिकल पाथ क्या है। क्रिटिकल पाथ जो है, just to share with everyone, critical path का मतलब ये होता है कि वो सेट ऑफ टास्क जो कि आपके प्रोजेक्ट की एंड डेट या कंप्लीशन डेट को आगे लेके जा रहे होंगे। फॉर एग्जांपल, जिस तरह मेरा ये माइलस्टोन जो है, ये milestone is sort of a completion of the project, क्योंकि ये डिपेंडेंट है समरी टास्क वन और टू पे, इन दोनों की कंप्लीशन के ऊपर ये माइलस्टोन अचीव हो रहा है, तो it's kind of a completion, project completion milestones for me. तो मैं इसमें अब ये देखना चाहता हूँ कि कौन से ऐसे टास्क हैं जो जो कि इस डेट को, जो इसकी फाइनल डेट है इस वक्त फिफ्थ ऑफ फरवरी, इसको आगे मूव कर रही होंगी। तो उसको देखने का तरीका ये है, हम टास्क में जाते हैं, यहाँ हमारे पास जो व्यू का एक सेक्शन है, इसमें अगर हम ड्रॉप डाउन लेते हैं तो यहाँ पे नेटवर्क डायग्राम का एक ऑप्शन आ रहा होगा। इस पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक नई स्क्रीन खुल जाती है। इसमें आप देख रहे होंगे कि जो ये टास्क आपको दिख रहे हैं, ये आप मुख्तलिफ टास्क हैं जिनकी ड्यूरेशन एंड स्टार्ट डेट्स डली हुई हैं। इनमें आप गौर से अगर देखें तो ये आपको पिंक में या थोड़े रेड के किसी शेड में हाईलाइट हुए हुए दिख रहे होंगे। दीज आर द टास्क जो कि आपके प्रोजेक्ट की क्रिटिकल पाथ को डिफाइन कर रहे हैं, यानी कि इन टास्क में अगर कोई भी चेंजेस आएंगी तो ये आपके projectplan को आगे ले जाएंगी। ये आप देख सकते हैं इधर, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको डिस्प्ले हो जाए। तो हमारे पास जो टास्क हैं उसमें हम देख सकते हैं कि ये सभी टास्क को आप इसमें भी रोल अप और एक्सपेंड कर सकते हैं। तो हमारे जो समरी टास्क टू है एक्चुअली वो डायरेक्टली इतना इम्पैक्ट नहीं कर रहा है, लेकिन जो समरी टास्क वन है वो हमारे उसमें क्रिटिकल पाथ के एलिमेंट्स मौजूद हैं।
तो मेरा जो समरी टास्क वन है उसके जो टास्क वन से लेके जितने भी टास्क हैं टास्क फोर फाइव तक, ये मेरे पास इस वक्त मेरे project की क्रिटिकल पाथ डिफाइन कर रहे हैं। तो इनमें से कोई भी टास्क की ड्यूरेशन अगर चेंज होगी तो मेरे project का माइलस्टोन, जो फाइनल माइलस्टोन है कंप्लीशन का, वो आगे चला जाएगा। मेरे पास अभी जो सेकंड पाथ है जो कि आपको ये लाइट कलर में दिख रही है, इसकी जो timelines हैं वो अभी तक हमें अफेक्ट नहीं कर रही हैं project के, project की टाइमलाइन के ऊपर, इसीलिए ये इस कलर में हाईलाइटेड नहीं है। अगर इनकी ड्यूरेशन चेंज हो जाती हैं और ये project की एंड डेट को अफेक्ट करने लग जाते हैं तब ये भी क्रिटिकल पाथ के अंदर शो हो जाएगा। तो ये एक तरीका होता है आपके project के टास्क को आइडेंटिफाई करने का कि कौन से आपके क्रिटिकल टास्क हैं, ताकि आप सारे स्टेक होल्डर्स के साथ उनको स्पेसिफाई कर सकते हैं। अगली video में इंशाल्लाह और डिटेल्स कवर करेंगे रिपोर्टिंग के हवाले से। जब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।